नमस्कार दोस्तों, Anju balcony and terrace garden में आपका फिर से स्वागत है। ये है हमारी बालकनी और बालकनी में ये jadeplant का बहुत ही सुंदर topiyari जो हमने बनाई थी, करीब आठ नौ महीने पहले मैंने स्टार्ट करा था इसको बनाना। और jadeplant को आपको अपने घर में ज़रूर लगाना चाहिए, बहुत ही शुभ होता है, धन वर्षा के लिए भी बहुत अच्छा होता है। तो ये बहुत ही शुभ भी है और वैसे ये उगता भी बहुत ही जल्दी है और सुंदर भी लगता है। तो मैं आपको इसे किस तरह से मैंने स्टार्ट किया था, किस तरह से इसको बनाया था, तो ये पूरा अभी हम पूरा आपको दिखाएंगे। और jadeplant को कटिंग से आप आराम से लगा सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं आती है इसमें, बहुत अच्छे से लग जाता है। बस इसको चाहिए धूप, पूरी लाइट चाहिए इसको, अच्छी लाइट, और पानी इसको बिल्कुल आपको कम देना होता है। देखिए कितना खूबसूरत बन गया। तो सबसे पहले मैंने इस तरह का गोल नहीं है, थोड़ा ओवल शेप में एक छोटा सा गमला जो चार इंच का ही है वो लिया था। ये देख रहे हैं आप, इस तरह की मैंने आइसक्रीम की जो स्ट्रिप्स होती हैं उनको इस तरह से लगा दिया। और ये छोटी-छोटी बर्ड्स मेरे एक उसमें आई थी, तो मैंने दो बर्ड्स उसमें से लेके और इस तरह के स्टोन पर उनको फेविक्विक से चिपका दिया है और बहुत ही सुंदर दिख रही हैं। पहले मैंने इसमें एक छोटा सा अजवाइन का ट्री लगाया था और ये तार की मदद से, जो तार होता है मोटा वाला तार था, एक तार, एक तार की ये jadeplant की topiyari, दो बड़े-बड़े jadeplant के वो टहनी जो स्टेम होती हैं वो ले ली, दोनों साइड से इसके ऊपर चढ़ा दिए हैं, तो वो एक आराम से बन गया इतना सुंदर। ये काफ़ी सुंदर लग रहा है। इस तरह से आप अपने हिसाब से इसमें कोई भी चीज़ें, अ, जोड़ सकते हो। ये छोटे-छोटे वाइट स्टोन थे मेरे पास, तो ये जोड़ दिए। ये देखिए कितना सुंदर दिख रहा है। इसमें दो चिड़ियाँ हैं, ये दो बर्ड्स हैं, इस तरह से लगाई हैं। और ये देखिए गोल काफ़ी। तो उसके बाद ये मेरे पास एक और भी इस तरह की कटिंग आई थी, तो तब मैं इसको बीच-बीच में इसके साथ और जोड़ देती हूँ इनके बगल में लगा के, तो उससे ये और थोड़ा सा घना हो सकता है। धीरे-धीरे बढ़ता है क्योंकि ये ज़्यादा तेज़ नहीं बढ़ता है। तो अब देखिए किस तरह से कैसे लग रहा है, बहुत सुंदर दिख रहा है अभी भी। देखिए दोनों बर्ड्स को इस तरह से बिठा दिया है जैसे वो एक दूसरे से बातें कर रही हैं और एक तीसरी बर्ड उधर से बातें कर रही हो। ये काफ़ी सुंदर नज़ारा दिख रहा है। अब मैं सोच रही हूँ इस जो मैंने बाउ, अ, ये ओवल शेप में जो गमला लिया है इसको हम कलर करेंगे। और ये देखिए छोटी-छोटी कटिंग्स भी मैंने उसके बीच में डाली हैं।
और इसमें मैं अब एक कलर करने की सोच रही हूँ वाइट कलर का। तो वो कलर हमने इसको कर दिया था, इसी टाइम की बात है ये। वाइट कलर और कोई भी आप इसमें कलर कर सकते हो, जो आपको चाहे कलर आपको जो पसंद हो। और मैं ये जो प्लांट है उसकी जगह पे मेरे पास एक शिव जी की मूर्ति है छोटी, जिसमें पार्वती जी पूरा शिव परिवार है, उसको हम रखेंगे। ये देखिए। और कलर हो चुका है, वाइट कलर है, उसमें छोटी छोटी मैंने ये ब्लू कलर से थोड़ी डिजाइन सी बना दी है। और ये देखिए कितने खूबसूरत दिख रहे हैं। अब वो एक बर्ड जो एक्स्ट्रा थी वो ऊपर बिठा दी है। देखिए बहुत ही अच्छी फीलिंग्स, बिल्कुल डिवाइन फीलिंग आ रही है। देखिए वाइट कलर के ये बर्ड्स हैं और शिव परिवार जो है, छोटा सा ये है तो फाइबर के ही, फाइबर या रेजिन जो बोलते हैं उनके ही हैं। और ये दो दीपक हैं जिनके हमने मशरूम टाइप बना दिए हैं। देखिए इसमें थोड़े छोटे कलर करके डॉट्स लगा दिए हैं। और ये इधर से देखिए अच्छी खासी ये जो, ये देखिए ये मेरे पास जो बर्ड्स होती हैं, चार बर्ड्स को मिला के इनके लिए आ, रखने के लिए ये लगा दिया है। और ये आपको दिख रही हैं स्ट्रिप्स से, ये जो आइसक्रीम की स्ट्रिप वो जो आती हैं पकड़ने वाली, तो उन पे मैंने वाइट कलर कर दिया, बस उससे ये तैयार हो गया। देखिए काफ़ी खूबसूरत लग रहा है, बहुत खूबसूरत। अभी जैसे ही मेरे पास jadeplant की, जैसे मेरे पास मोर वाला जो jadeplant का topiyari है, तो वो जैसे ही बनने उसमें से कटिंग्स निकलेंगी तो उससे हम इसमें और भी इनके पीछे बिल्कुल एकदम पूरा शेड जैसा बना देंगे इसका, वो भी बहुत सुंदर लगेगा। उसको एक अलग तार लेंगे और उस तार से वापस से उनके ऊपर और चढ़ा देंगे। ये इस तरह का देखिए सॉफ्ट वायर है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं है और हार्ड भी नहीं है, जिससे कि आराम से इसके अंदर हम उस पर लपेट के और ये topiyari, मतलब ये वाला jadeplant जो है ना ड्रॉपिंग वाला है, जो इसको जहाँ जैसे आप शेप देना चाहो वैसा शेप दे सकते हो। बस यही करना है आपको। और आपको इसको पानी बहुत ही कम देना है, बिल्कुल जब ख़त्म हो जाए, इसमें लगे आपको सूखी मिट्टी हो गई है, और इसको स्प्रे कर सकते हैं आप। स्प्रे से भी पानी इसमें हो जाता है इसका। मैं तो इसमें कम से कम वीक में दो दिन पानी देती हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा। ज़्यादा पानी नहीं देना है और इसको पूरी लाइट में रखना है आपको। अगर सनलाइट में भी रखें तो भी कोई दिक्कत नहीं है, पर आपको इसमें लाइट में रखना इतना इनफ होता है। बालकनी में हमारी में दो बजे के बाद धूप आ जाती है तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर धूप में भी रखोगे तब भी अच्छा रहेगा और थोड़ी कम धूप में और लाइट ओनली इनडायरेक्ट सनलाइट हो उसमें रखो तब भी चलेगा। उसके बाद देखिए मैंने इसमें दो तार लगा दिए हैं। अब करीब पाँच छः महीने बाद की ये स्टेटस है। तो ये मैंने सारे वीडियो मिक्स करके बनाए हैं, पहले वाला और अब का। और ये देखिए छोटे छोटे कप हैं, इनको भी साइड में रख दिया। इनमें भी जो एक्स्ट्रा हमारे जो jadeplant की topiyari में निकलते हैं, तो मैंने ये जो ब्रोकन कप हैं उनके अंदर ये jadeplant की कुछ कटिंग्स लगा दी थी, वो भी काफ़ी सुंदर देखिए उग गई हैं और आराम से चलती हैं। इनमें भी पानी मैं दो तीन दिन में बिल्कुल थोड़ा सा पानी देती हूँ, करीब एक कटोरी से भी कम पानी होता है बिल्कुल। बस स्प्रे कर देती हूँ पानी का, वो भी बहुत सुंदर लगता है। ये देखिए एकदम बिल्कुल जैसे इनके ऊपर शेड लग गई हो, बिल्कुल गोल, कितना सुंदर दिख रहा है। इसके बाद अगर आपके पास और भी निकलते हैं तो आप एक छोटा सा और भी बना सकते हो इनके पीछे। और ये तो आपको दिखाई थे हमने पहले वाले वीडियोस में, मशरूम टाइप जो हैं दूसरे कलर के, और ये इस तरह से बिल्कुल वैसे ही और अब बहुत ही अपनी सुंदर शेप में आ गया ये पूरा बिल्कुल। और आप इसको एक मिनिएचर गार्डन भी बोल सकते हैं, आप अपने एंट्री गेट पे भी रख सकते हैं, बालकनी में कहीं भी, या अगर आप टेरेस में रखना चाहें तो वहाँ भी रख सकते हैं। और आराम से jadeplant तो इस तरह का है ना तो कभी ख़राब होता है, उसकी कोई भी आप आकार उसे अपना दे सकते हो। जो भी इसमें एक्स्ट्रा स्टेम्स निकलती हैं उनकी आप कटिंग कर सकते हो, सुंदर दिखेगा। और बस इस तरह से बना सकते हो। अगर आप, मैंने एक मोर वाली topiyari भी आपको दिखाई थी तो वो भी आराम से बन जाती है। देखिए इसकी जो भी छोटी-छोटी कटिंग्स होती हैं उनको आप धीरे धीरे इनको मिला मिला के और भी ज़्यादा जो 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 अगर नहीं भरी है वो भी भर जाएगी धीरे धीरे। और ये देखिए बर्ड्स भी पहले की जैसे ही अभी तक लगी हुई हैं। मैंने कम से कम कितने महीने पहले ये लगाई थी, अभी तक सेम लगी हुई हैं। मैं इसमें पानी का स्प्रे भी करती हूँ तब भी कोई दिक्कत नहीं आती है, आराम से ये स्प्रे हो जाता है। और इनमें भी, इनको भी हम स्प्रे कर देते हैं। तो वो इस तरह से आप jadeplant की topiyari आज शेप में आराम से बना सकते हो। तो आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा, jadeplant की topiyari जो मैंने दिखाई वो कैसी लगी? आप अपने बालकनी में कहीं भी इसको इतनी सुंदर सुंदर सी जगह आप बना सकते हो। इस तरह के थोड़े बहुत आपके पास कोई भी अगर कोई मूर्ति है वो उसमें रख सकते हो। इसमें चाहो तो आप ये जो है बुद्धा हैं वो भी रख सकते हो, तो वो भी बहुत सुंदर लगते हैं। ये देखिए ये थोड़ा मेरे डक टाइप मैंने बनाई थी उसकी है ये। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो उसे आप लाइक करें, शेयर करें और दूसरों अपने दो, दोस्तों को, फैमिलीज़ को बताएं, सब में शेयर करें। और इस तरह से आप भी बना के और मुझे दिखाएं, शेयर करें अपना वीडियो भी बना के। बस बाय दोस्तों।